रामचंद्र जी है कुरुशेत्र से स्वागत है आपका अजी नमस्कार जी नमस्कार अधार अधार जी मैं मेरी उमर बावन साल आ जी हम और मुझे कब जी बहुत रहते हैं कब जी जा रही जी ठीक है अच्छा देखिए सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया देखिए फिर बोला हूँ आप लिख लीज़े घर की चीजें सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया यह 5 चीजे आप सौ सो गिराम खरी दें और इनको पाउडर बना लें सौफ, सौट, अजवाइन, जीरा और धनिया इनको पाउडर बना लें और पाउडर बना के रखें काफी बना लें अब सो सो ग्राम भी लेंगे तो पांच सो ग्राम हो जाएगा अब आप नमक जैतून लें नमक जैतून एक ऐसा नमक है जो जायके में नमकी नहीं होता है जायके में हलका सा कड़वापन या खारापन होता है नमक जैतून अब दो चुटकी ये चुटकी कहता हूं मैंसे दो चुटकी नमक जैतून और ये जो पाउडर आपने बनाया धनिये का और मेथी का इसमें मिलाकर रोजाना आदा घंटा पहले खाने से पहले आप खाया करें दिन में दो बार आप ये अमल करते हैं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है आजबात से जीवन मिश्रा जी स्वागत है आपका नमस्कार में जी नमस्कार सर अकिम साव को नमस्कार जैहिं सर स्वागतम कैसे हैं सर मैं बहुत बेहतर हूँ आप बताएं कि इस तवियत आपकी बस मेरी तवियत तो ठीक है बस मेशेज की तवियत अभी ठीक नहीं है आपके बताएं से दे रहा उनको कि यह जो बताते हैं कि जैतुन का नमक और धनिया का पॉडर क्या हार आजमी को ले लेना चाहिए इससे कोई बिकत तो नहीं आएगी क्योंकि आजकल तो पेट का प्रोब्लम जो है 50% लोगों को रहता ही है और दूसरा यह पूछना था कि 25-26 साल का लरका है उसके आखों में घर्मी में खुजली सी होने लगती है और लाल हो जाता है यह मुणडी बूटी जो बताते हैं हकिम जी क्या उनको दे दिया है मुणडी बूटी दूसरा तो यह पूछना था जी ठीक है यह कोई और दवा खा रहें है क्या आपकी MESSAG कोई English दवा भी खा रहे हैं नैं, English दवा निज बंद का रखिए सr, ठीके ठीके, और क्या सवाब, ओधनां यह ज bald तो यह इसको कोई भी ले सकता है, अपनी उम्र के अनुसार, बारा साल के ज्यादा के लोग एक एक चमज तक ले सकते हैं, दो बार, धनिया पॉडर और नमक जैतुन, ये पेट के सिस्टम को अच्छा करता है, और पेट के सिस्टम में क्या क्या आता है, गैस, अैसिधिटी, कब्स, बवसीर और भी पेट की सूजन हो लीवर की सूजन हो और क्रिटेनाइन बढ़ जाती है किड्नी का फंक्शन खराब हो जाता है उसमें गंदगी जादा हो जाती है जिसे क्रिटेनाइन कहते हैं जिसकी विज़े से हमें डायलेसिस कराने पड़ती है हर हफते हफते में दो बार तो ये इन रोगों के लिए और चर्म रोगों के लिए है चर्म रोगों में जिनको खुजली दाने वगईरा हो जाते है या सौराइसिस एक ऐसा मर्ज जिसका कहीं इलाज मिलना मुझे तो पता नहीं कहीं है के नहीं है लेकिन इससे सुराइसिज भी भगवान अच्छा कर सकता है अच्छा आप अपनी मेसिज को दूसरे दें इदवा और अगर ज़्यादा मेगदार में दे रहे हैं तादाद में तो थोड़ी कम कर दें इसकी खुराइक आदा गिराम है और इससे भी कम देनी पड़े तो दीजे और एक चुटकी सोडा रोजाना दे दिया करिए खाना इनको और उजह हैरत है कि कोई इंग्लीज दवा ने चल लाई तो ये कैसे इनको पित्ती सी उचलती है लेकिन आने वाले वक्त में इसको ठीक होना मुमकिन है तीसरा सवाल है पच्चै से 26 साल का एक लड़का है इनका जिनकी आखे लाल रहती हैं तो क्या उन्हें मुंड़ी बूटी दे सकते हैं हां जरूर दे सकते हैं उनको एक बुंड़ी बूटी रोजाना एक हफ़ते तक खिलाइए और पानी पिलादिया करिए आपके बच्चे के यह तक्रीफ ठीक होना मुम्किन है अध्य प्रदेश से हैं रितेश स्वागत है आपका मेरे पापा के लिए सवाल साज उनकी एज सिश्टी है उनके लिए जैजन का सरका गौंतिया चल रहा है लेकिन उनको एक डॉलम होती दोनों जो मशूरों में उनको डर्द होता है बहुत रहें का लगा एक गेर साल से तो उसके लिए सब कुछ चचा बता जीजी इन उसका जो उनको आरा मिल जाए तब्यत कैसी है वाली साब की तब्यत कैसी है आपके अभी सर अभी तो इतना कोई ज्लीफ नहीं है जड़ तो है उनको कमरत से लेखे पैर में बीपी शोगर की पॉलम है अभी हगा शहसाद दिन में कोई बात नहीं अभी तो फाइदा थोड़ा करें और मसूलों के लिए अगर मल्टी विटामिन की कमी है तो उसका एक कैपसूल आप दिया करें तीन तीन दिन में तो वो उससे जाएगी और अगर वो जरुरत के मताबिक हैं तो फिर एक बहुत आसान सा नुस्खा है देखिए यह जो पैट्रॉल हम डालते हैं अपने स् आपने दाट में लगा के मूलेट का लें दिन में एक बार करना है यह बस और दो तीन दिन करना है उनके दाटों का दर्द अच्छा होना मुम्किन है कैल्शियम का खया लगे हर हफते कैल्शियम और मल्टी विटामिन का एक कैपसूल जरूर दिया करें और जब तक जीवन ह है जब तक दें हम ऐसे लोग जिनकी उमर चालिस से ज़्यादा है पचास हो साट हो सतर हो चालिस के बाद हर शक्स को एक मल्टी विटामिन विट कैल्शियम एक कैपसूल या गोली जरूर हर हफते खानी चाहिए जम्मू से है हरपाल सिंग स्वागत है आपका अंजी नमस्क अंजी मैं जम्मू से बोल रहा हूं मैंने अपनी मिसिस के लिए गोंचियम हुआ था जी तो उनको डिस्क की प्रावलम थी पूरी कांग में दर्द आता था वो 15-20 दिन हो गया खाते हुए तो उनको थोड़ा सा फर्क तो हुआ है लेकन फिर थोड़ा ऐसे तो थोड़ा से बारी बारी लग रही है और नसें जो है खिच रही है ऐसे दिखी यह सब जो कुछ भी हो रहा है गौंसिया से ही हो रहा है फाइदा शुरू हो गया है हो सकता है और नसें खिचे जब ऐसा लगे कि बरदाश नहीं हो रहा बहुत जादा तकलीफ है तो आप दो तीन दिन चा नहीं यह गौन सिया जो है न एक operation टाइप है इसके लिए operation कराते हैं लोग कमर का और यह दवा भगवार ने ऐसी बनाई है कि यह बगएर operation के ही सब की रिपेर कर देती हैं तो नसे की दबी भी हैं कमर में तो वो ऐसे सीधी होंगी नसों में ताकत आएगी तो यहां टांगों म आदा हो तो द्रत की गोली खा लें दो चारती लगातार ले लें यह न छोड़ें गौंसिया आदा आदा गिराम खिलाएं बहुत जल्द आपका फोन आएगा मेरे पास तुम्हें बढ़ा खुश होंगा कि उनको फाइदा मुकमल तोर पर हो चुका है एक आखरी कॉलर है ज जी वो कहा है मेरे मिस्स के बाल बहुत जड़ रहे हैं हाँ तो वो उपाई को पूछना था क्या उप्रेगम नहीं है उम्रें के 28-30 सल ठीक है जी जिन महिलाओं या पुर्षों के भी बाल जड़ते हैं या फिंपल्स निकलते हैं या अंडर एज हैं हाइट नहीं बढ़ती है उनके लिए कुद्रत का एक अनमौल तफाय जिसे गौन मौरिंगा सफेद कहते हैं यह गौन मौरिंगा सफेद नकली भी बहुत मिलता है असली ले एक गिराम रोजाना पानी दूद्ध या नारियल पानी मिलाकर अगर उन्हें पिलाएंगे तो उनको फाइदा होना मुम हम अच्छे हैं आप बताई किया सवाल है आपका अभरिया और हकीम जी को भी नवश्कार दक्साब को मिन दशकार मेरा जहीं आदाब आप कैसे हैं भाई बहुत बटीया हैं डक्साब बहुत धन्यवाद मेरा कॉल लग गई य जी मैडम बताईये सर अपना सवाल कर लिजी जी जी बहुत बहुत दन्यवाद आप लोगों को पहला मेरा स्वाल है कि जब में कुर्शी पर बैठा रहता हूँ कि प्रोग बढ़िया हूँ सर टीवी बिलकुल मत सुनिये देखि टीवी सुनेंगे तो बहुत देर में जवाब देंगे टीवी मत सुनिये, फोन से बात कीजिये, जी रासब, पहला सवाल है मेरा, मैं जब कुर्शी पर बैठा रहता हूं, तो मेरे पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, और जब मैं रात को सो जाता हूं, सुवह नॉर्मल हो जाता है, और दूसरा सवाल है, मेरा बेटा है और उसकी उ हुआं, पैसे दबाई भी कराइग और बैसे भी कराई है, लेकर उसकी हाएट नहीं बढ़ रही है, तीसरा सवाल, जी तीसरा सवाल मेरा, यह था सवाल, मैरा यह है, कि इक कॉलेस्टिर बढ़ा हूआ है, आपका, डोच्छो है, 200 मैं बंब ही चैश कराई है, तो 200 है, प्या काफी लेट कर दिया फिर भी कोशिश कर लीजे और गॉन मौरिंगा सफेद एक आता है जो असली लेना जरूरी है नकली भी लोग बहुत बेचने लगे हैं तो गॉन मौरिंगा सफेद एक गिराम बच्चे को पानी में मिलाकर दूद में मिलाकर या नारियल पानी मिलाकर जैस इसे भी आपकी हैसियत है हालात है इस हिसाब से दीजिए कि वह भी बहुत महिंगा आता ना 40-50 रुपे का नारियल पानी तो गरीबों के लिए पानी से काम चल जाता है रहीस लोग नारियल पानी में भी ले सकते हैं यह उनको दो-तीन महीने दीजें उनकी हाइट का का के बैठते हैं कैलिशियम की कमी चल लई आपके अंदर तो कैलिशियम की एक गोली हर उस आदमी को यूज करनी चाहिए जिसकी उमर 40 साल से ज्यादा है एक हफते में एक कैलिशियम की गोली खा लिया करिए यह सेलिंग आपकी अच्छी होने लगेगी और कॉलिस्टॉल ज यह कलोंजी का कलोंजी का सिरका दो या तीन चमच एक गिलास पानी में डालकर रोजाना और उसमें एक चुटकी खाने का सोड़ा मिलाकर रात को सोते वक्त पी लिया करिए आपका कॉलिस्टॉल लेबिल ठीक होना मुम्किन है पत्नी के लिए गुटनों में दर्द गुटन पचार किया और लोगों को बड़े फायदे हुए गौन सिया नाम का एक गौन आता है जिसे काला गौन भी कहते हैं लेकिन बतकिस्मती से अब इसे लोग नकली बहुत बेचने लगे असली लेना आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि हम दुकान पर जाते हैं तो मांगते हैं तो वो एलवा दे देते हैं एलवा नहीं लेना या कोई और गौन दे देते हैं जो चमकते हैं शीशे की तरह चमकता गौन दे देते हैं यह गौन सिया है जिसे काला गौन मैं कहता हूं यह चमकता नहीं है लेकिन अगर 100 ग्राम भी मिल गया आपको असली तो 15-16 रुपे रोज क के दूसरे ये 100 ग्राम खतम नहीं हो पाता कि मरीज़ का ठीक होना मुम्किन होता है